आमला विकासखन की अंतरगत आने वाले ससुंद्रा गाउ में बुजर्गों की आसिरवात से बीटे बहु की स्मिर्ती में नव दिवसी भागवत ग्यान यग कथा कायोजन गडिकर परिवार द्वार आयुजित किया गया था मनोज गडिकर ने बताया कि भागवत ग्यान यग कथा कायोजन कथा वाचक महिश प्रसाद शास्त्री जी छिनवारा के मुखिवीर से दिनांग 3-2-2021 दिन वुदभार से प्रारंभो कर दिनांग 11-2-2021 दिन गुरुवार को पूर्णा होती एवं भोजन प्रसादी के साथ समा किया इस दौरान कथा श्रवन करने प्रती दिन लोग यहां पहुंचते थे शास्त्री जी द्वारा कथा के दौरान सुंदर कृष्णी लीला का बाचन किया इस दौरान कृष्णी जन्म उद्सब पर लोगों ने भी नाचका कर अभिवादन किया आज अंतिम दिन आज जो बच्चों का जन्म हो रहा है अस्पतालों में हो रहा है पूरा मारवल बिचह रहता है और ऐसी कम्रे में आज के लड़के जन्म दे रहा है मतला महल में जन्म दे रहा है और करनी ऐसी कर रहा है कि अन्य जेल जा रहा है और हमारे बगवान कृष्ण ने जयल में जनम लियो ओर जये से निकलकर दौर करकि महल तक गयो हमारी एक कविता है खेल खेल में जनम ले भोगे जीवन जयल ओर जयल में जनम प्रभू लियो कि यो खेल ही खेल भगवान का जनम चाहे मत्रा में है wella हमारे लिए कई मात्म कर निए जब तक भगवान का जन्म हमारे हो तो मत्वरा, शरीर, बसदो प्रान, देव की माने देव को बुलाने बाले इसकाम बुद्धी, प्रान ने कहा प्रमात्मा के पास चलना चाहिए, बुद्धी में स्विकार किया, शरीर जाके बैठ गए, तेकिन उसकी इंद्रिया कही और ज भाल अंड है, जो इंद्री का समुदा है उसका नाम को नोगगए, भग्वान Лवाल से चोड़के पड़ ओलाए, क्यों आदा है, क्यों आनन्द है Ko rolling नंद का मतलब होता है नंदम जयाटी, सर्वय जनान सनननन्दा, जो ब आननन्द के बुद्धा तूम जगत को आनन्द द पर समय चगत के लिए आमला से जला प्रतिनी दी हरिपशाद गोही की रिपोर्ट अग्स नाहर चैनल और प्रतिनी प्रतिनी में।